नमस्कार, LOK DHWANI से मैं Nitika Roy हाजिर हूँ आज के मुख्य समाचारों के साथ। पर्यटन विभाग के कैफे में मिलेंगे स्वच्छ एवं सुरक्षित व्यंजन। एक लाख से अधिक पंजीकृत श्रमिकों को दो हजार रुपये की वित्तीय सहायता जारी, मुख्यमंत्री। बाहर से लौटे लोगों के परिजनों को सुरक्षित करने के लिए शुरू होगा निगाह कार्यक्रम। टैक्सी चालकों का कारोबार पूरी तरह से ठप, भूखे मरने की आई नौबत। सुपर फ्लावर मून 2020 7 मई को दिखाई देगा साल का अगला और अंतिम सुपर मून। जम्मू कश्मीर के डोडा में सुरक्षा बलों ने हिजबुल के आतंकी को किया गिरफ्तार। बड़ी योजना, चौंसठ फ्लाइट से वापस लाए जाएँगे विदेश में फंसे चौदह हजार से अधिक लोग। 102 वर्षीय बुजुर्ग श्रीराम दूसरों की मदद के बिना करते हैं स्वयं अपना काम। वैक्सीन विकसित करने में जुटी आईआईसीटी, वायरस की दवा बनाने के करीब पहुँचा भारत। कोरोना संक्रमित के साथ दिल्ली से आए दो युवकों को किया संस्थागत क्वारंटीन। पूरी दुनिया कोरोना वायरस के संकट से जूझ रही है और कुछ लोग आतंकवाद फैला रहे हैं, पीएम मोदी। नाहन डॉक्टर ने गर्भवती महिला को एडमिट करने से किया इनकार। मंत्रिमंडलीय उप समिति की बैठक आयोजित। पुलिस महानिदेशक एस आर मरडी ने राज्यपाल को राज्य की स्थिति से कराया अवगत। अब कुछ समाचार विस्तार से। एक लाख से अधिक पंजीकृत श्रमिकों को दो हजार रुपये की वित्तीय सहायता जारी, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा है कि प्रदेश सरकार श्रमिकों का कल्याण सुनिश्चित बनाने के लिए प्रतिबद्ध है और श्रम सुधार की दिशा में कई कदम उठाए गए हैं। वह आज यहाँ श्रम सुधार पर श्रम एवं रोजगार विभाग द्वारा दी गई प्रस्तुति की अध्यक्षता करते हुए संबोधित कर रहे थे। मुख्यमंत्री ने कहा कि कोविड 19 के दृष्टिगत जारी लॉकडाउन अवधि में श्रम एवं रोजगार विभाग के फील्ड अधिकारी प्रतिदिन निरीक्षण कर रहे हैं और इसकी दैनिक निगरानी भी की जा रही है। अभी तक प्रदेश में तेरह सौ तिहत्तर निरीक्षण किए गए हैं ताकि श्रमिकों के शोषण पर नजर रखी जा सके। उन्होंने कहा कि 90 प्रतिशत से अधिक न्यूनताओं के लिए अपने कर्मचारियों को वेतन व मजदूरी की अदायगी कर दी गई है। श्रमिकों को मजदूरी नहीं मिलने के संबंध में शिकायतों की गंभीरतापूर्वक जांच भी की जा रही है। जयराम ठाकुर ने कहा है कि हिमाचल प्रदेश भवन एवं अन्य निर्माण कामगार कल्याण बोर्ड से पंजीकृत श्रमिकों को मार्च व अप्रैल 2020 के लिए दो हजार रुपये प्रति कामगार वित्तीय सहायता प्रदान की जा रही है।
उन्होंने कहा कि पंजीकृत श्रमिकों को पहली किस्त देने के लिए बीस दशमलव सैंतालीस करोड़ रुपए डीबीटी के माध्यम से जारी किए जा चुके हैं, जबकि एक दिन के अंदर दूसरी किस्त भी जारी कर दी जाएगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि देश के अन्य राज्यों में फंसे हिमाचल प्रदेश के श्रमिकों और हिमाचल में फंसे बाहरी राज्यों के श्रमिकों की समस्या के समाधान के लिए उप श्रम आयुक्त को कोविड 19 के लिए नोडल अधिकारी बनाया गया है। इसके अतिरिक्त जिला प्रशासन की सहायता और समन्वय के लिए सभी श्रम अधिकारियों को अपने अपने क्षेत्राधिकार में नोडल अधिकारी नियुक्त किया गया है। अतिरिक्त मुख्य सचिव निशा सिंह ने श्रम सुधारों पर प्रस्तुति दी। उद्योग और श्रम एवं रोजगार मंत्री विक्रम सिंह ठाकुर, मुख्य सचिव अनिल खाची, मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव संजय कुंडू, श्रम आयुक्त एस एस गुलेरिया और अन्य वरिष्ठ अधिकारी भी बैठक में उपस्थित थे। 102 वर्षीय बुजुर्ग श्री राम दूसरों की मदद के बिना करते हैं स्वयं अपना काम। दिल होना चाहिए जवान, उम्र उम्राचा की राख्या। उक्त बात अपनी आयु का शतक लग चुके उपमंडल स्वरघाट के गांव कालथी निवासी 102 वर्षीय श्री राम पर बिल्कुल सटीक बैठती है। जी हां, यह आजकल 60 वर्ष की उम्र में पहुंचते ही सरकार भी अपने कर्मचारी को बूढ़ा समझकर नौकरी से रिटायर कर देती है, तो वहीं आज भी कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने बुंदल हौसले से उम्र को भी अपने आगे घुटने टेकने को मजबूर कर दिया है। जीवन का शतक लगाने के बाद भी 102 पर ऑन आउट बने हुए पशुपालन व कृषि शौकीन श्री राम आज भी आवश्यकता पड़ने पर खेतों में बिना किसी मदद के कार्य करते हैं। वर्तमान की रासायनिक उर्वरक युक्त खेती के प्रति चिंता जताते हुए श्री राम बताते हैं कि उनके समय में नमक को छोड़कर हर खाद्य पदार्थों को बिना किसी दवाई के खेतों में ही तैयार किया जाता था तथा लोग पुराने समय में सिर्फ नमक खरीदने ही बाजार जाया करते थे। कोरोना संक्रमित के साथ दिल्ली से आए दो युवकों को किया संस्थागत क्वारंटीन। पहला कोरोना संक्रमित रोगी सामने आने के बाद हिमाचल का मंडी जिला ग्रीन जोन से संवेदनशील जोन में आ गया है। प्रशासन ने कोरोना संक्रमित के साथ दिल्ली से आए दो युवकों को संस्थागत क्वारंटीन किया गया है। जोगिंद्रनगर शहर के एक होटल में संस्थागत क्वारंटाइन केंद्र बनाया गया है। टैक्सी चालक की जानकारी दिल्ली पुलिस को दे दी गई है। बैजनाथ के युवक के बारे में कांगड़ा पुलिस को सूचित कर दिया गया है। मंडी के एंट्री प्वाइंट घट्टा में सख्ती बढ़ा दी गई है।
कर्फ्यू पास होने के बाद भी जाँच के कड़े दायरे से गुजरना होगा। एंट्री पॉइंट पर स्टाफ भी बढ़ा दिया गया है। पहला मामला सामने आने के बाद जिला भर में कर्फ्यू और लॉकडाउन में सख्ती अधिक हो सकती है। प्रशासन का मुख्य ध्यान संक्रमण को फैलने से रोकने पर है। इसे लेकर संक्रमित व्यक्ति के प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष संपर्क में आए व्यक्तियों का पता लगाया जा रहा है। डीसी मंडी ऋग्वेद ठाकुर ने कहा है कि घर के तीन किलोमीटर क्षेत्र को क्वारंटाइन जोन घोषित कर दिया गया है। आने वाले दिनों में इस क्षेत्र में किसी भी प्रकार का कोई आवागमन नहीं होगा। पुलिस महानिदेशक एस आर मार्डी ने राज्यपाल को राज्य की स्थिति से कराया अवगत। पुलिस महानिदेशक एस आर मार्डी ने आज यहाँ राजभवन में राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय से भेंट की। उन्होंने राज्यपाल को पुलिस प्रशासन के माध्यम से कोविड 19 के संदर्भ में की जा रही कार्यवाही और कानून व्यवस्था को लेकर स्थिति से अवगत कराया। श्री मरडी ने जानकारी दी कि पुलिस विभाग द्वारा कर्फ्यू उल्लंघनकर्ताओं के खिलाफ चौदह सौ चौरासी अभियोग पंजीकृत किए गए हैं, जिनमें से तेरह सौ पाँच व्यक्तियों को उल्लंघन करने पर गिरफ्तार किया है। उन्होंने कहा कि चार सौ पैंसठ व्यक्तियों के खिलाफ दंड प्रक्रिया सहित निर्वक धाराओं के अंतर्गत कार्यवाही की गई है। उन्होंने जानकारी दी कि कर्फ्यू के उल्लंघन पर बारह सौ अड़तालीस गाड़ियों को जब्त किया गया है और उल्लंघन करने वालों पर अट्ठाईस दशमलव पैंतालीस लाख रुपए जुर्माना लगाया गया है। उन्होंने जानकारी दी कि कर्फ्यू के दौरान आदेशों का कार्यान्वयन कराते समय पुलिस कर्मियों पर हमले के 10 अभियोग 20 व्यक्तियों के खिलाफ पंजीकृत किए गए हैं, जबकि झूठी अफवाह फैलाने के संदर्भ में चौवन अभियोग पंजीकृत किए गए हैं। पुलिस महानिदेशक ने बताया कि प्रदेश की सीमाओं को सील किया गया है और पुलिस द्वारा 24 घंटे गश्त की जा रही है। इस कार्य के लिए जिला पुलिस के अतिरिक्त बटालियनों के 1500 जवानों और आठ सौ बासठ गृह रक्षकों को तैनात किया गया है। उन्होंने कहा कि प्रदेशवासियों से आग्रह किया गया है कि यदि उन्हें कर्फ्यू के दौरान किसी भी प्रकार की समस्या हो तो वे सूचना आपातकालीन प्रक्रिया समर्थन प्रणाली 112 पर दे सकते हैं और अभी तक इसके माध्यम से 322 सूचनाएँ प्राप्त हुई है, जिसमें 311 तक का निपटारा किया जा चुका है। उन्होंने कहा कि गत माह प्रदेश में 180 जमात के लोगों द्वारा दिल्ली में आयोजित कार्यक्रम में भाग लिया गया था। पुलिस ने इनके संपर्क में आए 1107 लोगों की पहचान की और उन सभी को क्वारंटाइन कर दिया गया है।
राज्यपाल ने कहा कि पुलिस प्रशासन ने प्रदेश में जिस तरह से स्थिति को संभाला हुआ है और सभी जवान कोरोना काल में अपनी ड्यूटी को मुस्तैदी से निभा रहे हैं, वह प्रशंसनीय है। इस कार्यप्रणाली से पुलिस की छवि और अच्छी तथा गहरी हुई है और लोगों का विश्वास भी बढ़ा है। उन्होंने यह भी कहा कि इस समय सभी आपातकालीन सेवाओं वाले विभागों को समन्वय से कार्य करने की आवश्यकता है। विशेषकर सही सूचना सरकार तक पहुंचाने के लिए पंचायती राज संस्थान, स्वास्थ्य केंद्र, आंगनबाड़ी और पुलिस समन्वय लगातार कार्य कर रहे हैं। दूसरे राज्यों से आने वाले व्यक्तियों की पूरी जानकारी और उन पर कड़ी निगरानी भी रखी जानी चाहिए ताकि सभी एहतियाती उपाय किए जा सके और कई भी, कोई भी नया मामला सामने न आए। उन्होंने कहा कि कोविड 19 को हल्के में न लिया जाए। आज कई दूसरे दूसरे राज्य आज कोविड 19 से जूझ रहे हैं, इसीलिए राज्य को भी सतर्क रहने की आवश्यकता है। उन्होंने कहा कि प्रदेश से बाहर और अंदर आने जाने वाले का डेटा भी रख, रखा जाना चाहिए। आरोग्य सेतु ऐप की अनिवार्यता और इसके अनुसरण की भी आवश्यकता है। राज्यपाल के सचिव राकेश कंवर भी इस अवसर पर उपस्थित थे। This bulletin is sponsored by Shinde Associate, provided service GST return, income tax, PAN card. इसके अलावा और भी समाचार विस्तृत रूप से पढ़ने के लिए लॉगिन करें www.lokdhwani.com। साथ ही जुड़िए हमारे फेसबुक पेज के साथ hash tag W W W dot Facebook dot com Lok Dhwani. ताज़ा खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।